हेलो class12 स्टूडेंट, चलिए आज हम लोग नई नया चैप्टर स्टार्ट करते हैं, chapter two, Lost Spring, stories of stolen childhood. Lost Spring यानी वो वसंत जो खो गया, ये बचपन खो जाने की कहानी है और इसकी राइटर है अनीस जंग, जिनका 1964 में जन्म हुआ था। वॉज बॉर्न इन राउरकेला, ये इनका राउरकेला जो कि उड़ीसा में एक जगह है वहाँ हुआ था। Spend her childhood and adolescence in Hyderabad, और फिर अपना बचपन और अपनी एडोलेसेंस इन्होंने हैदराबाद में गुजारा है। She received her education in Hyderabad, और हैदराबाद में ही इनको शिक्षा दीक्षा इनकी हुई है। And in United States of America, और उसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में इन्होंने पढ़ाई की है। Her parents were both writers, इसके माता पिता दोनों ही लेखक हैं। Anees Jung began, began her career as a writer in India, और अनीस जंग ने अपना राइटिंग करियर जो है भारत में ही शुरू किया था। She has been an editor, वो एडिटर रह चुकी हैं, कॉलमनिस्ट, कॉलम में लिखती थी for major newspaper in India and abroad. Bharat में ही नहीं विदेशों में ही में भी ये कई न्यूज़पेपर में लिखती हैं। The following is the excerpt from her book titled Lost Spring, और ये, ये जो पोर्शन आपको पढ़ना है, इनकी एक बुक है जिसका नाम है लॉस्ट स्प्रिंग, उसका कुछ हिस्सा आपको पढ़ना है। Lost Spring Stories of Stolen Childhood, Lost Spring Stories of Stolen Childhood, ये इनकी पूरी बुक का नाम है और उसका कुछ हिस्सा आपको यहाँ पर पढ़ना है। Here she analyses the grinding poverty, यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा जो गरीबी होती है उसके बारे में बात करती हैं। ट्रेडिशन यानी हमारी परंपराएँ जो होती हैं उसके बारे में बात, बात करती हैं। Which condemn these children to the life of exploitation, जो क्या करता है इनको ऐसी ज़िंदगी जीने के लिए मजबूर करता है जहाँ पर एक्सप्लॉयटेशन होती है यानी शोषण होता है। चलिए देखते हैं फर्स्ट चैप्टर क्या है, फर्स्ट पार्ट क्या है इसका। Sometime I find a rupee in the garbage, एक बच्चा जो ये बता रहा है कि कभी-कभी मुझे रुपया भी, एक रुपया भी मिल जाता है कूड़े में। Why do you do this? I ask Sahib, whom I encounter every morning scrounging for gold in the garbage dump of my neighbourhood. तुम ये काम क्यों करते हो? एक दिन इन्होंने साहेब से पूछा, जो कि जिसको ये हर दिन सुबह में देखती हैं कूड़े के ढेर में, जैसे लगता है कुछ महँगी कीमती चीज़ ढूंढ रहा हो, है ना। और इनके पड़ोस में ही ये कूड़े का ढेर है या डस्टबिन है।
Saheb left his home long ago Saheb ने अपना घर छोड़ दिया था काफ़ी लंबे समय पहले। Set amidst the green field of Dhaka और इसका घर बांग्लादेश की राजधानी ढाका है ना, वहाँ के वहाँ थी जहाँ पर इसका घर जो था खेतों में था, गाँव में था। His home is not even a distant memory और इसने तो बहुत पहले घर छोड़ दिया था, इसलिए अभी इसकी कुछ उसके बारे में याद नहीं है। There are many storms that swept away their field and homes his mother tells उसकी माँ बताती हैं कि जहाँ पर इनका गाँव और खेत था, वहाँ पर अक्सर तूफ़ान आते थे, जिसके कारण कभी इनका खेत और कभी इनका घर बह जाता था तूफ़ान में। That is why they left इसलिए उन्होंने उस घर को छोड़ दिया। Looking for gold in the big city where he he now lives और यहाँ पर एक नई ज़िंदगी की तलाश में आ गए और रहने लग गए। I have nothing else to do he mutters looking away वो इधर उधर देखते हुए इनको बताता है कि मेरे पास और कुछ है ही नहीं काम करने के लिए। Go to school I said glibly तो इन्होंने कहा कि तो इन्होंने कहा कि स्कूल क्यों नहीं जाते? स्कूल जाओ। Realising immediately how hollow the advice must sound हालाँकि उनको ये बात तुरंत समझ में आ गई कि इनका, इनकी जो सलाह है कितनी खोखली है। Here is no there is no school in my neighbourhood when they build one I will go कहते हैं कि मेरे पड़ोस में ना कोई स्कूल है ही नहीं और जब एक स्कूल बन जाएगा तो मैं वहाँ ज़रूर जाऊँगा। तो अनीस जंग उससे पूछती हैं if I start a school will you come जब उन्होंने इसे पूछा कि जब मैं स्कूल खोलूँगी तो क्या तुम आओगे? Half I ask half joking थोड़ा मज़ाक के सेंस में इन्होंने ये बात उसको कही, साहेब को कही। Yes he says smiling broadly बड़ी सी मुस्कान के साथ उसने कहा कि हाँ। A few days later I see him running up to me is your school ready तो कुछ दिनों के बाद उसने देखा वो भागता हुआ इनके पास आया और पूछा कि आपका स्कूल तैयार हो गया? It takes longer to build a school I say तो इन्होंने कहा कि भाई स्कूल खोलने में बहुत समय लगता है। Embarrassed at having made a promise that was not meant उनको, इनको थोड़ी शर्मिंदगी हुई राइटर को इस बात के लिए कि उन्होंने ऐसी प्रॉमिस की की, की बच्चे से जिसका जिस जिसका कोई मतलब नहीं था। यानी यूँ ही इन्होंने प्रॉमिस कर लिया था इस वजह से। But promises like mine abound in every corner of his bleak world लेकिन इसकी दुनिया में जो है हर कोने में आपको वादे या प्रॉमिसेस सुनने को, देखने को मिल जाएँगे। After a month of knowing him अब जब एक महीना हो चुका था साहेब को जाने हुए I ask him his name तब इन्होंने एक दिन उससे नाम पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है? साहिब आलम ही अनाउंसेस उसने बताया कि उसका नाम साहिब आलम है।
He does not know what it means उसको पता नहीं है साहिब आलम जो नाम है, क्या अर्थ है इसका। If he knew it may its meaning Lord of the universe he would have a hard time believing it अगर उसे ये मालूम हो जाए कि उसके नाम का अर्थ है पूरी यूनिवर्स का मालिक, है ना? तो शायद उसे विश्वास नहीं होगा कि उसके नाम का ये अर्थ होता है। Unaware of what his name represent उसको इस बात का नहीं मालूम है कि उसका नाम क्या रिप्रेजेंट करता है। He roams the street with his friends वो अपने दोस्तों के साथ सड़क पर घूमता रहता है। An army of barefoot boys ऐसे बच्चों के साथ जिनके पैरों में जूते नहीं होते, वो appears like the morning bird और वो अक्सर सुबह में सवेरे के पक्षियों की तरह दिखाई देते हैं एंड डिसअपियर एट नून और दोपहर होते ही गायब हो जाते हैं। Over the month I have come to recognise each of them और करीब करीब एक महीना हो गया, अब मैं इनको पहचानने लगी सबको एक एक करके। Why aren't you wearing chappals I ask one एक दिन उन्होंने पूछा कि तुम चप्पल क्यों नहीं पहने हुए हो? My mother did not bring them down from the shelf the he answer simply बड़े ही सिंपल तरीके से उसने जवाब दिया कि मेरी मम्मी जो है ना शेल्फ पे रख देती है चप्पल को और देती नहीं है पहनने के लिए। उसको उतारती नहीं है वहाँ से। Even if she did he will throw them off adds another और दूसरा बच्चा कहता है कि अगर मम्मी दे भी देगी ना इसकी तो ये इसको फेंक देगा। Who is wearing shoes इस बच्चे ने जूते पहन रखे हैं। That do not match ऐसा जूता जो एक कोई दूसरे दू, दूसरी जोड़ी का जूता है और एक कोई दूसरी जोड़ी का जूता है। दोनों जूते अलग अलग हैं। When I comment on it he shuffles his feet जब ये राइटर कहती है कि तुम्हारा दोनों जूता बिल्कुल अलग अलग है तो बेचारा थोड़ा शर्मिंदगी से पैर अपना इधर उधर करता है। सेज नथिंग बोलता कुछ नहीं है। I want shoes he says वो बताता है कि बस मुझे जूते चाहिए। A third boy who has never owned a pair all his life तीसरा बच्चा ये कहता है, मुझे भी जूते चाहिए। हालाँकि उसके पास अभी तक कभी भी एक जोड़ी जूता नहीं हो पाया है। Travelling across the country I have seen children walking barefoot पूरी भारत में इधर उधर यात्रा के दौरान उन्होंने देखा कि बच्चे जो है वो खाली पैर चलते हैं। In in into stay bare into cities और विलेज रोड ये शहरों में भी और गाँव में भी। It is it is not lack of money but a tradition to stay barefoot is one explanation और uh, उन उन्होंने जब उनसे पूछा कि क्यों खाली पैर हो, जूते नहीं है तुम्हारे पैर में, चप्पल नहीं है, तो उन्होंने कहा कि इस, उसका मतलब ये नहीं है कि पैसा नहीं है, बल्कि परंपरा है खाली पैर रहने की। एक, एक एक्सप्लेनेशन ये है कि भाई एक तो है एक्सप्लेनेशन भाई जूता ही नहीं है हमारे पास, दूसरा एक्सप्लेनेशन क्या है कि खाली रहने की, खाली पैर रहने की हमारी परंपरा है, इसलिए हम चप्पल जूते नहीं पहनते। I wonder if this is only an excuse to explain away a perpetual state of poverty. ये मनीमन सोचती हैं कि क्या ये एक गरीबी जो है छिपाने का एक तरीका है कि भाई हमारे यहाँ परंपरा है खाली पैर रहने की। सच्चाई तो यह है कि पैसा ही नहीं है कि वो जूते या चप्पल खरीद सके, गरीबी छिपाने का ये तरीका है। I remember a story a man from Udupi once once told me. इनको एक कहानी याद आती है उदुपी की, जब एक व्यक्ति ने इनको एक बताया था, सुनाया था एक कहानी। As a young boy he wanted he wanted go to school past an an old temple. जब वो बच्चा था, जो कहानी बता रहा था आदमी, वो जब बच्चा था तो क्या होता था, वो स्कूल जाने के दौरान एक मंदिर के बगल से, पुरानी मंदिर के बगल से गुजरता था। Where his father was a priest, उसी मंदिर में उसके पिता पुजारी थे। He would stop briefly at the temple and pray for a pair of shoes. वो हर थोड़े समय के लिए मंदिर पे रुकता और भगवान से प्रार्थना करता कि उसे एक जोड़ी जूता दिला दे। Thirty years later I visited his town and the and the temple. तीस साल बाद जब ये दोबारा उस शहर में उस मंदिर के पास गई, which was now drowned in an air of desolation, जो कि अब जो है एक अलग थलग पड़ गया है। इन इन the backyard, इसके पीछे पीछे वाला जो इलाका है, वेयर लिव्ड a new priest, यहाँ पर एक नया पुजारी रहने लगा है। And there there were red and white plastic chair, और पीछे जो है जहाँ पर नए पुजारी रहते हैं वहाँ पर आ, काले और सफ़ेद लाल और सफ़ेद रंग के चेयर रखे हुए हैं प्लास्टिक के। A young boy dressed in a grey uniform, वहाँ उन्हें एक बच्चा दिखाई देता है जिसने ग्रे कलर की यूनिफॉर्म पहन रखी है, वेयरिंग सॉक्स एंड शूज़, और जूते और जुराबे पहन रखी है। Arrive panting and throws his school bag on the folding bed, और वो जो है वो थका हुआ आता है, सांस लेता हुआ, और जल्दी से अपने बैग को उतार कर बेड पर, फोल्डिंग बेड वहाँ रखा है उसके ऊपर डाल देता है। Looking at the boy I remembered the prayer another boy has made to the goddess when he he had finally got a pair of shoes. और तब उस बच्चे को देखने पर राइटर को पुरानी बात याद आती है कि वो बच्चा, पुराना बच्चा जो था प्रेयर किया करता था और उसी की वजह से भगवान के आशीर्वाद से इसे जो नया बच्चा है इसको पेयर ऑफ शूज़ मिल गया है। Let me never lose them, वो सोचती हैं कि कभी भी ये जूते खोए ना, यानी कि हमेशा जूता पहनने के लिए मिले। The goddess has granted his prayer, भगवान ने उसकी प्रार्थना स्वीकार कर ली थी। Young boy like the son of a priest now wore shoes, अब छोटे बच्चे जो जैसे पुजारी का बेटा है वो जूते पहनता है। But many others like the rag pickers in my neighbourhood remain shoeless, लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि कूड़ा चुनने का काम करते हैं हमारे पड़ोस में और उनके पैरों में जूते नहीं होते। So in the next class will continue with the chapter. और वीडियो को ध्यान से देखिए, लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए और शेयर भी कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसे देखकर फ़ायदा उठा सकें। Thank you very much.